महापौर हजास ठेबर ने मतं मार्केट को लेकर कहा कि नगर निगम नाया मार्केट बनाने जा रही है जोहर बजार को नगर निगम के द्वारा पहली बार स्टैंडर्ड मतं मार्केट बनाया जा रहा है उन्होंने कहा कि जोहर बजार में जितने भी मतं चिकन मार्केट है उस कि जब लंबा काम हो गया फिर लॉक डाउन आ गया उसके बाद फिर और भी परिसानी आते रही तो बिचारे जो वैपारी है वह ऐसी परिसान एक तो लॉक डाउन है उपर से फिर तिन चार्ज मेने सो लोगों का भाइपार धाप है फिर लोगों का काम बन दें और यहां कई लिए बन नमांतन का काम भी यहां पर रुका हूँ मगर हम लोग ने यहां से पास करके हमने सासन भेट दिया है अब मेने आज कमिनसर tit perfect को बोला है कि इसमने जिद्धी जल्दी जल्दी हम लोगों का नमांतर करवा दें उनका भी काम हो जाएगा और हमारे पास नमांतर के साथ हमारे पास भी जो पैसे की समस्या है वो भी हमारे नगर निगम को राजसों भी प्राप्त होगा और उनका भी काम हो जाएगा तो कल इसको लेकर कल चार बजे जैसे उनका नमंटन की प्रकिरिया और भी उनकी दो-तीन प्रॉब्लम्स है तो वो सब जानके एक आध हपते में सब को ठीक ठाक करके वो कर दिया जाएगा दूसरा कल हम लोग अभी एक चीज और अच्छी करने जा रहे हैं नगार निगा मिकालता है साथ पहली बार हम ऐसा कर अबी पर भी न हुआ जितिते भी वहां पर मटन मार्केट है चिकन मार्केट है उनके लिए स्टैंडर्ड वाला अभी हम जाते हैं गोंदो मिट काड़े नहीं हो सकते बद्बू मारता है हम चाहते हैं कि वहां पर एक ऐसा एक ऐसी म안र्केट बन जा है जिसमें बकाएदा प के लिए जिससे लोगों को खरीदने भी अच्छा लगेगा बेटने वालों को बेटने में भी अच्छा लगेगा चार पांच जार श्पीट के जगह हैं वहां चिरिफ 5-6 मटन वाले बैठते हैं तो वह भी एक खाली हो जाएगा तो यह भी एक कल हम लोग नहीं चीज करने ज जारे मटन और चिकन का टिसीपे 24 न्यूस के लिए वीडियो जनरलिस्ट एस गनेश के साथ चितर पटेल की रिपोर्ट